अक्सर फ़िल्में सिर्फ़ दो चीज़ों के लिए देखी जाती हैं, एक एक्टर के लिए तो दूसरी उसकी एक्टिंग के लिए। चलो तीसरी चीज़ और जोड़ लो, कहानी, कुछ नया देखने की इच्छा जो आज से पहले कभी ना देखा हो। लेकिन एक चौथी कैटेगरी भी है जो सौ में से सिर्फ़ एक बार फ़िल्म की किस्मत चमकाती है। म्यूज़िक, गाने, एक ऐसी आवाज़ जो ऑडियंस को थिएटर तक खिंचे चले आने पे मजबूर कर दे। तड़प, इस फ़िल्म का ट्रेलर आया तो जितनी बात खुद फ़िल्म की नहीं हुई, उससे कई ज़्यादा अरिजीत सिंह की आवाज़ की हो गई। तुमसे भी ज़्यादा तुमसे प्यार किया, इस गाने को बच्चा बच्चा जानता है बॉस। लेकिन फ़िल्म है किस बारे में, कहानी है क्या, लोग ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि इस फ़िल्म का बॉलीवुड में बनना मतलब कंट्रोवर्सीज की बाढ़ आ जाएगी। टेंशन नॉट, सब कुछ बताऊँगी। कहानी धोखे की है, अपने हीरो का दिल टूट गया है। इश्क एक ऐसी निकम्मी बीमारी जिसकी ना तो दवा है ना कोई इलाज। बस आखिरी मंजिल बर्बादी की है जिसकी तरफ़ ईशाना भैया पूरी ईमानदारी से बढ़ चुके हैं। बट लव स्टोरी थी बहुत रंगीन। हीरो हीरोइन ने एक दूसरे के हाथों में हाथ डालकर कस्मे वादे खाए थे, दो जिसमें एक जान टाइप के। लेकिन फिर बीच में आया ऐसा खतरनाक सस्पेंस वाला ट्विस्ट कि हीरो बन गया विलन और लव स्टोरी हेट स्टोरी में बदल गई। फ़िलहाल इश्क मोहब्बत प्यार गया नवरत्न का तेल लेने, ईशाना भैया को चाहिए बदला अपने टूटे दिल का, वो भी फुल इज़्ज़त के साथ, जिसमें उनका सुपर पावर है गुस्सा। ऐसा तांडव मचने वाला है जिसमें पूरा मसूरी शहर जल के राख हो जाएगा। लेकिन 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 पागलपन और पास्ट के बीच में एक ऐसा सीक्रेट छुपा है जिसको ईशाना के साथ साथ आपकी मेरी आँखें भी पकड़ने में पूरी तरह चूक जाती हैं। और जब सच सामने आता है तो पैरों के नीचे से ज़मीन सरक जाती है। देखो जो ओरिजिनल फ़िल्म थी आर एक्स हंड्रेड, उसने तेलुगु सिनेमा का चेहरा बदल के रख दिया था। इतनी इंटेंस बोल्ड रॉ फ़िल्म जिसने देखा उसका मुँह फटा का फटा रह गया। तो सीधी सिंपल बात ये कि अगर आपने वो ओरिजिनल फ़िल्म पहले से देख रखी है तो तड़प देखने का कोई मतलब ही नहीं है। वही कहानी दोबारा देखना जिसका सस्पेंस पहले से ही खुल चुका है, मतलब समय और पैसे की बर्बादी। लेकिन इसके ठीक उल्टा अगर आप डायरेक्ट तड़प से शुरुआत करना चाहते हो तो बॉस फ़िल्म एकदम पैसा वसूल है। कहानी में मजा आएगा, लव स्टोरी जिसके एक एक सीन को आप खुद की जिंदगी से कंपेयर किए बिना रह नहीं पाओगे। रोमांस एकदम सॉलिड है, नई नई फ्रेश जोड़ी जिससे क्या उम्मीद लगानी है हम नहीं जानते, इसीलिए हर सीन खुद में एक सरप्राइज़ बन के बाहर निकलता है। उसके बाद एक्शन एकदम खतरनाक लेवल का है, वॉयलेंस है, खून खराबा भी है और जोरदार मारपीट भी है। और अच्छी बात ये कि इस सब में सिर्फ़ हाथ पैर चलते हैं, हवा में कार उड़ती हुई नज़र नहीं आने वाली और ना ही फालतू की डायलॉग बाजी, सीधे मुलाकात और मुक्कालात शुरू। और लास्ट में कहानी वो कतई धोखेबाज टाइप की है, आपको लगेगा सब आसान है, सीधा रास्ता, लेकिन अंदर से पूरा भूल भुलैया। ट्विस्ट वगैरह ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो एक दो हैं वो दिल दिमाग दोनों को हिला के रख देंगे। इमोशंस जितने भरे पड़े हैं वो सब बाहर निकल आएँगे। फिर एक्टिंग वो कमाल है, बवाल है। आहान शेट्टी कहीं से भी ऐसा नहीं लगता कि अपने करियर की पहली फ़िल्म कर रहे हैं। लव सीन हो या फिर एक्शन या फिर आँखों से दर्द बताना, बंदे ने सब कुछ सिर्फ़ दिखाया नहीं बल्कि फील भी कराया है। एक तो डायरेक्टर सर ने इनका लुक रखा था इतना ज़बरदस्त, प्लस इनकी भारी आवाज़ में असरदार डायलॉग्स, पूरे दो घंटे इनसे नजरें हटाने का मन ही नहीं करेगा।
मेन कैरेक्टर के साथ में कुछ मजबूत सपोर्टिंग कैरेक्टर्स जो आपका दिल जीत लेंगे। सौरभ शुक्ला इस डार्क कहानी में हंसी लेकर आएंगे, इनकी बातें आपका दिल खुश कर देंगी। लेकिन सबसे छुपा रुस्तम सरप्राइज है तारा सुतारिया। चैलेंज इनके लिए काफी बड़ा था क्योंकि ओरिजिनल फिल्म की जो एक्ट्रेस हैं उनको सबसे ज्यादा क्रेडिट दिया जाता है आर एक्स हंड्रेड को ब्लॉकबस्टर बनाने का। तारा ने भी पूरी कोशिश की है, प्लस इनका कैरेक्टर लिखा गया है बड़े चालाक तरीके से, जिसमें एक्टिंग जीरो हो या हंड्रेड उससे फर्क ही नहीं पड़ेगा, बस आप इनके किरदार की कहानी जानना चाहते हो। अब ये ऊपर वाली सारी चीजों को आपस में जोड़ने का काम करता है तड़प का पावरफुल, दिल से आर पार जाने वाला म्यूजिक। एक एक गाना कहानी की सिचुएशन बिल्कुल सटीक तरीके से बताने के लिए परफेक्ट साबित होता है। लिरिक्स जो दिमाग में छप जाते हैं और आवाज जो हमेशा के लिए कानों में अपनी पहचान छोड़ जाएगी। फिल्म अच्छी लगे ना लगे, लेकिन इसके म्यूजिक से खुद को बचा नहीं सकते आप। पूरे दो घंटे सीट से बांध के रखेगा थिएटर में। तो यार मेरी तरफ से तड़प को मिलेंगे पांच में से साढ़े तीन स्टार्स। एक तो अहान प्लस तारा दोनों की आपस में गर्मा गर्म केमिस्ट्री, प्लस दूसरा इनके प्यार, दर्द और नफरत को शब्दों में उतारने वाले गाने, one of the best music album के लिए। तीसरा स्टार मिलेगा आंखों में धूल झोंकने वाले डायरेक्शन के लिए, जो एंड तक कहानी का सस्पेंस छुपा के रखता है। और आधा star powerful action scenes plus धमाकेदार बीजीएम के डेडली कॉम्बिनेशन के लिए, जो हर एक फाइट सीन को मजेदार बना देता है। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा ओरिजिनल फिल्म के कंपैरिजन में नेचुरल रॉ फीलिंग्स को थोड़ा कम महसूस करवाने के लिए। वहां तो एकदम इंटेंस सीन्स थे जिनको बॉलीवुड में रिक्रिएट करना मतलब शराफत से पंगा लेना। बॉलीवुड में वो फ्रीडम और हिम्मत नहीं जो आर एक्स हंड्रेड को जैसे का तैसा बना के प्रेजेंट कर पाए। और हाफ स्टार एंडिंग को बहुत जल्दी झटपट फटाफट निपटाने के चक्कर में एक प्रॉपर इम्पैक्ट वो गायब हो जाता है। सुन लिया, मजा आया, आगे फैसला आपका है। यूट्यूब पे आर एक्स हंड्रेड एकदम फ्री मिल जाएगी देखने को। लेकिन जिंदगी में कोई है जिसके साथ दो घंटे इश्क मोहब्बत लड़ाने का मौका ढूंढ रहे हो तो थिएटर में जाके तड़प के दर्शन कर लो, बस आखिरी में लड़ मत जाना। बाकी video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले video में। Take care, bye bye.